हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस video में हम upma alankar, isliye alankar और yamak alankar तीनों की परिभाषाएं और इसके उदाहरण एक ही video में जानेंगे। तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम upma alankar ki paribhasha जानेंगे। जब किसी वस्तु या व्यक्ति की उपमा किसी अन्य वस्तु या व्यक्ति से की जाती है तो वहाँ पर upma alankar होता है। तो स्टूडेंट, यहाँ पर हमने तीन उदाहरण इसके लिए है, जो आपको सरल लगे वो आप बोर्ड एग्जाम में लिख सकते हैं। इसका पहला उदाहरण है हरिपद कोमल कमल से, और दूसरा चरण कमल बंदो हरिराई, और तीसरा है नील कमल से सुंदर नयन। अब स्टूडेंट, अगला isliye alankar है जिसकी परिभाषा है जहाँ पर या जिस वाक्य में एक ही शब्द के दो या दो से अधिक अर्थ निकलते हों वहाँ पर isliye alankar होता है। यानी कि शब्द एक ही हो लेकिन उसके अर्थ अलग-अलग निकलते हों तो वहाँ पर isliye alankar होता है। जिसका उदाहरण है रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। तो स्टूडेंट, इसका स्पष्टीकरण कुछ इस प्रकार है। इस दोहे में पानी शब्द के तीन अर्थ हैं। एक पानी का अर्थ है पानी, और दूसरे पानी का अर्थ है चमक, और तीसरे पानी का अर्थ है विनम्रता। यानी कि दोस्तों, चूने में पानी, मोती में चमक, मनुष्य में विनम्रता ना हो तो वो किस काम के। अब स्टूडेंट, लास्ट है yamak alankar, जिसकी परिभाषा है जहाँ पर एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आता है या प्रयोग किया जाता है किंतु अर्थ हर बार भिन्न भिन्न हो, वहाँ पर yamak alankar होता है। अब स्टूडेंट, इसका उदाहरण है कनक कनक तय सौगुनी, मादिकता अधिकाय, या खाए बौराए जग या पाए बौराए। अब स्टूडेंट, इस उदाहरण में कनक शब्द के दो अर्थ निकल रहे हैं, जो कि एक कनक का है सोना और दूसरे कनक का अर्थ है धतूरा। तो स्टूडेंट, इस उदाहरण में बताया गया है कि लोग सोना पाकर बौरा जाते हैं और धतूरे को खाकर बौरा जाते हैं। तो स्टूडेंट, आज की video में बस इतना ही। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।